स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Rawat Maths पर। हम पढ़ रहे थे राजस्थान के त्यौहार और आज मैं आपके लिए लेके आया हूं आश्विन मास के त्यौहार। आश्विन के महीने में कौन-कौन से त्यौहार आते हैं और उनको कैसे तैयार करना है अपनी एग्जाम के लिए, तो सुनिएगा। चैनल पर नए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को देखने के बाद में लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। ये त्यौहार आपको यहीं से बातें, इन्हीं नामों से बातें निकाल के मैं कुछ ही पलों में आपके याद करवा देता हूँ। सुनिएगा, आश्विन मास के त्यौहार। सबसे पहले लिखा है नवरात्र। नवरात्रि आश्विन के महीने में आते हैं, चैत के महीने में भी आते हैं, लेकिन आश्विन मास में जो नवरात्रि आते हैं, मास, पक्ष और तिथि, ये नवरात्र आश्विन शुक्ल एकम से नवमी तक आते हैं। कैसे याद रखें? देखो, नवरात्रे किसके मनाए जाते हैं? नवरात्रे तो माता के मनाए जाते हैं। दुर्गा माता, जीर्ण माता, इन माताओं के क्या मनाए जाते हैं? नवरात्रे मनाए जाते हैं। और माता हमेशा के देवे? माता देवे अपन आशीष। के देवे? आशीष। माँ को आशीष हमेशा लेनो चाहिए। माता कहीं देवे? आशीष देवे। ये आशीष ने मैं यहाँ लिखूं एक बार, आशीष है। शुरू में आशी नाम आ रही है, इको मतलब है आश्विन में आवे। किसा महीना में आवे? आश्विन का महीना में आवे। लास्ट में एक स और है, इस स को मतलब है शुक्ल पक्ष में आवे। कौन सा पक्ष में आवे? आश्विन का महीना में शुक्ल पक्ष में नवरात्रा की बात करा जो ना, नौ दिन चल रही है तो एक कमू लेके और नवमी तक नवरात्रे मनाए जाते हैं। याद हो गयो? आशीष, नवरात्रे माता के मनाए जाते हैं। माता क्या देती है? आशीष। और माता को आशीष अपन लेनो चाहिए। आशीष बोले तो आशी आश्विन याद रह जाई, से हूं शुक्ल पक्ष याद रह जाई और एकम से नवमी तक याद रह ही जाएगा। कुछ विशेष बात, इस मास के जो नवरात्रे होते हैं, आश्विन मास के जो नवरात्रे होते हैं, इन नवरात्रों को बड़े नवरात्रे या शारदीय नवरात्रा भी कहा जाता है। नेक्स्ट देखिएगा, दुर्गाष्टमी। दुर्गाष्टमी कब आती है? दुर्गाष्टमी भी आश्विन शुक्ल अष्टमी को आती है। लास्ट में देखो दुर्गाष्टमी में अष्टमी आ रहा है, लफड़ाई खत्म, अष्टमी को ही आएगी अष्टमी तो। लेकिन यहां शुरुआत में नाम आया दुर्गा, यानी दुर्गाष्टमी। दुर्गा काई हुआ है? दुर्गा तो माता है। अरे माता है तो ले आशीष ही कनु भी, दुर्गा माता कन भी कहीं लेनो, आशीष ही लेनो है थाने। तो वापिस देखो आशीष, आशियों आ जाई आश्विन, आश्विन का महीना में आसी और स शुक्ल पक्ष में आसी। दुर्गाष्टमी दुर्गा माता हुए, दुर्गा माता, और माता कन तो अपन आशीष लेनो ही चाहिए, तो दुर्गा माता भी अपन आशीष दे। आशी याद रह जाई आश्विन, सहू याद रह जाई शुक्ल पक्ष, और अष्टमी इन नाम में खुद में आ रही है दुर्गाष्टमी। तो दुर्गाष्टमी कद आवे? आश्विन शुक्ल अष्टमी को दुर्गाष्टमी मनाई जाती है। बोलो याद हुआ कि नहीं? अगर याद हुआ है तो एक बात और याद करिएगा इसके साथ, पश्चिमी बंगाल में बड़ी धूमधाम से दुर्गाष्टमी का त्यौहार मनाया जाता है। दुर्गाष्टमी का त्यौहार सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध कहाँ मनाया जाता है? तो ये दुर्गाष्टमी का जो त्यौहार है पश्चिमी बंगाल में धूमधाम से मनाया जाता है। नेक्स्ट देखिएगा दशहरा। इस दशहरा को कैसे याद करूं कि दशहरा आश्विन शुक्ल दशमी को आता है। तो देखो दशहरा में दस आ रहा है, क्या आ रहा है? दस आ रहा है, दस आ रहा है, इसका मतलब ये दसवीं को आएगा। दशहरा कब आएगा? शुरुआत में देखो दशहरा में दस आ रहा है, दस बोले तो दसवीं न आई। पूरा नाम ने एक साथ में पढ़ूं, दस हरा, दस हरा मतलब दस अरिया। अब थे ही बताओ अरिया काई हुए? अरिया तो गुरुजी तोता हुए। अरिया काई हुए? अरिया हुए तोता। कितना तोता? दस अरिया तोता। कितना? दस हरा तोता। तोता न के कवा आपा? तोता न कवा आपा अपने गांव की भाषा में, मारवाड़ी भाषा में कवा सुआ। के कवा? सुआ। दस हरा, हरिया के वह? हरिया तो तोता हुए, और तोता ना आपा के कवा? तोता न कवा आपा सुआ। के कवा? सुआ। आहू याद रह जाई आश्विन कौन सा महीना में आई? दशहरो आश्विन में आई। सू याद रह जाई शुक्ल पक्ष में आई। कौन सा पक्ष में आई? शुक्ल पक्ष में आई। मतलब दस हरिया, दस हरिया तोता, तोता ने के कमा सुआ। सुआऊ आहू याद रही आश्विन, सुहू याद रही शुक्ल पक्ष। मतलब दशहरा कब आता है? आश्विन शुक्ल, और दशहरा में शुरू में नाम दस आ ही रहा है, दसवीं को आएगा, मतलब आश्विन शुक्ल दसवीं को दशहरा मनाया जाता है। इसमें विशेष बात क्या ध्यान में रखनी है, यह बुराई पर अच्छाई की विजय का प्रतीक है। ये दशहरा का त्योहार है ना, ये बुराई पर अच्छाई की विजय का प्रतीक है। दूसरी बात, दशहरे का मेला कोटा का प्रसिद्ध है। और एक विशेष बात और याद रखनी है कि इस दशहरे के दिन लीलटांस पक्षी का दर्शन बहुत शुभ माना जाता है। लीलटांस पक्षी का दर्शन इस दशहरे के दिन शुभ माना जाता है।
आशा करता हूं दशहरा याद हुआ होगा, कौन से महीने में, कौन से पक्ष में, कौन सी तिथि को आता है दशहरा याद आ जाई। दशहरा तोता, तोता न आपा सुओ कहवा सुआ, आहू आश्विन याद आ जाई, सुहू शुक्ल पक्ष याद आ जाई, दसू दसवीं याद आ जाई। मतलब आश्विन शुक्ल दशमी को दशहरा का त्यौहार मनाया जाता है। और विशेष बात अगर याद रखो तो दशहरे को समी वृक्ष की पूजा बोले तो खेजड़ी के वृक्ष की पूजा की जाती है। नेक्स्ट देखिएगा शरद पूर्णिमा। शरद पूर्णिमा आश्विन पूर्णिमा को आती है, कैसे याद करें? रटना भी नहीं पड़े और शरद पूर्णिमा बोलते ही अपने माइंड में आश्विन घूमने लग जाए। तो सुनिएगा, शरद पूर्णिमा को यदि मैं लिखूं शरद पूर्णिमा, तो पूर्णिमा है मतलब पूर्णिमा को ही आएगी, इसमें तो कोई लफड़ा है नहीं। लफड़ा है तो महीने में है कि आश्विन कैसे याद आएगा। तो सुनो मैं बताता हूं। शुरुआत में नाम आ रहा है शरद पूर्णिमा में शरद, क्या नाम आ रहा है? शरद। और उस शरद नाम सुनता ही अपन सर्दी को एहसास हुआ है कि बिल्कुल हुआ है। शरद को मतलब सर्दी की ओर संकेत कर रही है। वो शरद नाम की के तरफ संकेत करे? वो करे सर्दी की तरफ संकेत करे। और सर्दिन आपा के कवा? सर्दिन आपा कवा सियावा, के कवा? सिया, सिया मरगा, सिया। सर्दिन के कवा सिया। उल्टो पढ़ो आसी, बोले तो सर्दी आसी, सर्दी आसी। शरद ने सर्दी ने आपा सिया भी कवा, सिया मर गया, सिया लग गए। उल्टो पढ़ा जना पढ़ा आसी, सर्दी आसी, मतलब आश्विन का महीना में आवे। कौन सा महीना में आवे? आश्विन का महीना में आवे। और देखो स्पेशल बात, इसे रास पूर्णिमा भी कहते हैं। शरद पूर्णिमा को और क्या कहते हैं? शरद पूर्णिमा को और कहते हैं रास पूर्णिमा। कैसे याद करें? देखो शरद में शुरुआत में नाम कहीं आ रहा है सर, सर, उल्टो पढ़ो इन सर ने उल्टो पढ़ा जना आवे रे स रस, रस बोले तो रास पूर्णिमा के याद रह जाई। शरद पूर्णिमा ने आपा रास पूर्णिमा भी कहवा। क्यों कहवा? क्योंकि इस शरद पूर्णिमा के दिन चंद्रमा हुए ना, वो आपकी सोलह कलाओं युक्त हुए, अपनी षोडश कलाओं से परिपूर्ण होता है चंद्रमा, इसलिए इस शरद पूर्णिमा को रास पूर्णिमा भी कहा जाता है। स्पेशल बात और सुनो, शरद पूर्णिमा के दिन है ना, रात को खीर बना करके चंद्रमा के सामने रख देते हैं और सुबह उठ करके उस खीर को खाते हैं। ऐसा माना जाता है कि वो खीर खाने से आंखें अच्छी रहती हैं, आंखों की दृष्टि अच्छी रहती है, अर्थात वो खीर आंखों के लिए लाभदायक रहती है। आशा करता हूँ ये आश्विन मास के त्यौहार आपके याद हुए होंगे। कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा, सपोर्ट कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी आशा के साथ। जय हिंद, जय भारत, thank you, Ram Ram सा।